Hello all and welcome to Recognition IAS. Past year question में हम लोग देखने वाले हैं 2017 का क्वेश्चन नंबर और ये है फ़िलहाल पेपर नंबर 2। तो पेपर नंबर 2 के पेपर नंबर 1 ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर रखे हैं, तो पेपर नंबर 2 के सेक्शन ए को हम लोग फटाफट ज़रा डिस्कस कर लेते हैं। तो चलिए फिर फटाफट शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एडवांस geography कोर्स या फिर geography optional टेस्ट सीरीज़ के लिए अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वीडियो के एंड में सजेशन में आपको वीडियोस मिल जाएंगी, उनके बेसिस पे interested ones can join और else you can drop an email on recognitionias@gmail.com। फटाफट देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। देखिए जो फर्स्ट क्वेश्चन होती है वो तो एज यूजुअल लोकेशन बेस्ड होती है और उस लोकेशन को आप सिंपली या तो आप गूगल कर लीजिए या फिर सिंपली आप मैप पे एटलस की मदद से लोकेट कर लीजिए। That is as simple as that. वहाँ पर कुछ डिस्कशन के लिए नहीं होता है, केवल और केवल मैकेनिकल चीज़ें होती हैं। हम लोग डिस्कस करने वाले हैं फर्स्ट नंबर के बी से। तो क्वेश्चन ये कहता है कि give a reason account of unusual pattern of distribution of monsoonal rainfall in India in 2017। तो फिलहाल 2017 का पेपर तो ख़त्म हो गया है, तो हम लोग 2017 को हटा देते हैं। हमें, हमारे पास क्वेश्चन है कि give a reason account of unusual pattern of distribution of rainfall, monsoonal rainfall in India, that's all. ठीक है, अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन की शुरुआत इंट्रोडक्शन के साथ आप करेंगे और इंट्रोडक्शन में आप बताएंगे इंडिया की लोकेशन और मानसून के बारे में। तो बेसिकली मानसून को आप एक्सप्लेन कर देंगे इस वाले पैराग्राफ में। क्लियर। मानसून को एक्सप्लेन करने के साथ ही साथ में आप बताएंगे कि क्या-क्या आखिर में रीजंस होते हैं, कॉजेज फॉर मानसून। ठीक है, सो अगेन अब यहाँ पर दो चीज़ें आ जाएंगी, एक आ जाएगा जो समर के लिए रहेगा और दूसरी आ जाएगी जो विंटर के लिए रहेगी, क्योंकि दोनों मौसम में ही जो मानसून है वो अपना अलग-अलग इफेक्ट दिखाता है। तो समर के लिए आप एक फ्लो चार्ट बना देंगे और इसी तरीके से विंटर के लिए भी आप एक फ्लो चार्ट बना देंगे, दिखा देंगे कि आखिर में किस तरीके से हमारी जो मानसून है वो डेवलपमेंट होती है और किस तरीके से रेनफॉल करती है, because ultimate goal है आपका रेनफॉल। ठीक है, इसके अलावा देखिए एक और यहाँ पर तरीका हो सकता है इंट्रोडक्शन लिखने का, अल्टरनेट वे हो सकता है, और वो हो सकता है इंडिया में रेनफॉल को बताते हुए, इंडियन रेनफॉल डिस्ट्रीब्यूशन को आप बता सकते हैं। ठीक है, रेनफॉल डिस्ट्रीब्यूशन, देखिए दोनों ही इक्वली करेक्ट है, दोनों में कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर क्या है कि आपने मानसून को स्पेसिफिकली फोकस करके स्टार्ट किया है, यहाँ पर आपने रेनफॉल डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में बताया है। तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा कि यहाँ पर आप फ्लो चार्ट बनाएंगे कि मानसून किस तरीके से है, यहाँ पर जो आपका फ्लो चार्ट बनेगा वो बनेगा आपका कि रेनफॉल कितने टाइप का होता है। ठीक है, तो टाइप ऑफ रेनफॉल यहाँ पर आप बता देंगे। इसके अलावा इस वाले यहाँ पर जो अल्टरनेट हम लोगों ने देखा, यहाँ पर आपको एक फ़ायदा मिल जाएगा कि आप इंडिया का एक मैप ड्रॉ कर सकते हैं और उस मैप पर ही रेनफॉल के डिस्ट्रीब्यूशन को दिखा सकते हैं।
यहाँ पर भी आप इंडिया का मैप ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको मानसूनल बेसिस दिखाना होगा कि मानसून किस तरीके से डेवलप हो रहा है। दोनों ही इक्वली गुड तरीके हैं इंट्रोडक्शन लिखने के लिए और दोनों ही रेलेवेंट है इस क्वेश्चन के लिए। तो जैसा भी जो भी आप लिखना चाहें किसी को भी आप ले करके आगे बढ़ सकते हैं। फिर आप आ जाएंगे अपने मेन बॉडी में, और बॉडी तो ऑब्वियसली दोनों क्वेश्चन के लिए, मतलब दोनों ही तरीके के इंट्रोडक्शन के लिए सेम ही रहेगी। यहाँ पर केवल और केवल एक फ्लो मेंटेन करने के लिए अगर आप, अ, कुछ चीज़ कनेक्ट करना चाहें तो कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर मेन चीज़ क्या है, unusual pattern of distribution of rainfall, uh, monsoonal rainfall. तो यहाँ पर आप बताएंगे कि there is a, there is a disturbance in, disturbance in monsoonal rainfall pattern in recent days. ठीक है, monsoonal rainfall pattern not in recent days, हमेशा रेगुलरली होते रहते हैं या अल्टरनेट ईयर पे होते रहते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसके साथ भी ये फिट बैठ गया और इसके साथ भी ये फिट बैठ गया, दोनों के साथ में कोई दिक्कत नहीं हुई क्योंकि आपने इस साइड में तो मानसून को एक्सप्लेन करते हुए आप आए हैं तो यहाँ पर कंटिन्यूटी आ गई, और यहाँ पर आपने रेनफॉल को लेकर के आगे बढ़े हैं तो यहाँ पर भी एक कंटिन्यूटी आ गई है क्योंकि रेनफॉल यहाँ पर लिखा हुआ है। क्लियर हो गया। देखिए बेसिकली अंडरस्टैंड करिए, समझने की कोशिश करिए कि हमें किस तरीके से आंसर राइटिंग करनी है। ठीक है, सो मेन चीज़ ये है कि आपको एक फ्लो मेंटेन करना है। कंटेंट तो ठीक है, कंटेंट तो आप बुक से भी पढ़ सकते हैं और वीडियो से भी पढ़ सकते हैं, कहीं से भी पढ़ सकते हैं, लेकिन ओनली थिंग इंपॉर्टेंट is कि कैसे आप इसको लिख रहे हैं, कैसे आप कंटिन्यूटी मेंटेन कर रहे हैं। ठीक है, अब देखिए जैसे ही आपने ये बता दिया, अब आप आ जाएंगे रीजंस पर। तो रीजंस पे आप आ जाएंगे, रीज़न को लिख दीजिए। यहाँ पर एक फ्लो चार्ट बना सकते हैं रीज़न को लेकर के कि क्या-क्या कारण हो सकते हैं। उसके बाद से एक-एक चीज़ को एक्सप्लेन करना शुरू कर दीजिए। जैसे एल नीनो ला नीना वाला केस है, ठीक है, एल नीनो ला नीना, ठीक है, और एंसो, इनको आप एक्सप्लेन कर दीजिए एंसो। इसके अलावा आप यहाँ पर इंडियन ओशियन डायपोल को भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। इसके अलावा आप और क्या बता सकते हैं, ओके, इसके अलावा आप बता सकते हैं मेडन जूलियन ऑसिलेशन के बारे में। और चौथे पॉइंट में आप अदर रीजंस भी डाल सकते हैं। अदर्स का मतलब कुछ भी आप लिख लीजिए, ओवर हीटिंग ऑफ सरफेस या फिर अर्बन हीटिंग, इन सब चीज़ों को आप लिख सकते हैं और इस तरीके से इस पूरे के पूरे क्वेश्चन को आंसर कर सकते हैं। क्लियर हो गया। अल्टीमेटली जब आप कंक्लूजन लिखेंगे तो कंक्लूजन में देखिए आपको यही बताना है कि जो ये रेनफॉल डिस्ट्रीब्यूशन का जो पैटर्न है उसमें जो चेंजेस आ रहे हैं, अनयूजुअल पैटर्न आ रहा है, उसके लिए जो रिस्पॉन्सिबल रीजंस है वो nature as well as anthropological reasons दोनों ही हैं। And, uh, the only thing in our hand is to control over the anthropological activities, और इसे हमें करने की ज़रूरत है, otherwise there will be problem. ठीक है, तो इस तरीके से अगर आप कंटिन्यू करके इस तरीके से आप, uh, अगर लिखेंगे then you will get more marks. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है कि explain the inter state issues involve in implementation of Sutlej Yamuna canal link project.
अब देखिए सतलज यमुना, इसको आप काट दीजिए क्योंकि ये तो स्पेसिफिकली आ गया। अब यहाँ पर देखिए आप सीधे सीधे यहाँ पर लिख सकते हैं कि इंटर, इंटर स्टेट या फिर इंटर रिवर लिंक कैनाल, ठीक है, एक सिंपल क्वेश्चन हो गया। तो यहाँ पर कह रहा है क्वेश्चन कि इंटर स्टेट इश्यूज को आपको बताना है, यानी कि ये क्वेश्चन किसका है, ये क्वेश्चन है पॉलिटिकल geography का, ठीक है, पॉलिटिकल geography. लेकिन साथ ही साथ में आपको कनेक्ट करना है जियोमॉर्फोलॉजी, जियोमॉर्फोलॉजी, और इस जियोमॉर्फोलॉजी में भी ड्रेनेज बेसिन, ठीक है। तो अब आपको टॉपिक सारे समझ में आ गए कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन लिया गया है। फटाफट आप इंट्रोडक्शन लिखना शुरू कर दीजिए। तो इंट्रोडक्शन में आप क्या करेंगे, इंडिया की फिजियोग्राफी के बारे में बता देंगे, फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया, ठीक है। क्यों, क्यों बताएंगे, क्योंकि आपको ड्रेनेज बेसिन को समझाना है, तो आप फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया के बारे में बताएंगे और साथ ही साथ में यहीं पर आप दिखाएंगे एक इंडिया का मैप, और उस इंडिया के मैप में आप बेसिकली दिखा देंगे कि ड्रेनेज बेसिन कैसी है। बिना कुछ लिखे केवल और केवल आपको फोटो बनानी है, यानी कि मैप ड्रॉ करना है ड्रेनेज बेसिन का। इस ड्रेनेज बेसिन में जितनी भी रिवर्स हैं, जितनी भी रिवर्स आपको याद हैं, सारी रिवर्स का मेंशन करेंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको अल्टीमेटली दिखाना है लिंकेज, छोटी सी छोटी रिवर का भी, बड़ी से बड़ी रिवर का भी, ठीक है। सो ये चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाएगी। इसके बाद से मेन बॉडी में आ जाएंगे आप, और मेन बॉडी में देखिए दो तीन पॉइंट आपको दिमाग में रखना है कि मुझे मेंशन करना है। पहला चीज़ आपको मेंशन करना है कि जो वाटर होती है, this water is actually a state subject, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इसका इस्तेमाल करना होगा इस पॉलिटिकल geography के टर्म को ले आने के लिए, ठीक है। दूसरा, हर एक एरिया वाटर रिच रीजन नहीं होता है, इस वजह से water scarce and water rich regions पाए जाएंगे हमारे इंडिया में, और इसका एक अस-, अ, मतलब अच्छा इस्तेमाल किया जा सकता है रिवर इंटरलिंकिंग को लेते हुए। तो रिवर इंटरलिंकिंग हमें ध्यान में रखनी है, ये दोनों टर्म जो है हमें अपने ध्यान में रखना है कि ये काम करना होगा। तीसरा एक और पॉइंट आप लिख सकते हैं, कॉम्पिटिटिव गवर्नमेंट, ठीक है, या कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म को भी लिख सकते हैं और कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को भी लिख सकते हैं। तो इन चार टर्म को आपको बेसिकली ध्यान रखना है कि हमें ये मेंशन करना है, ठीक है। अब आ जाइए अपने क्वेश्चन पे। यहाँ पर क्वेश्चन कहता है कि ड्रेनेज बेसिन के बारे में आपने समझा दिया हुआ है, फिजियोग्राफी के बारे में आपने समझा दिया है। क्वेश्चन को फ्लो में मेंटेन करने के लिए आप यहाँ पर बताएंगे water rich and plus water scarce region की प्रॉब्लम को लेकर के, वाटर स्केर्स रीजन, ठीक है। अब यहाँ पर आप बताएंगे कि चूंकि जो हमारे नॉर्थ इंडिया का इलाका है, it is basically dependent on agriculture, या फिर यहाँ पर प्राइमरी एक्टिविटी जो होती है वो एग्रीकल्चर होती है, और एग्रीकल्चर के लिए irrigation is the one of the important component And, um, and, uh, uh, irrigation is basically dependent on the river, या फिर जो भी इरिगेशन है वो हम लोग रिवर के वाटर से ही हम लोग मदद लेते हैं, चाहे वो कलान बना करके ले, चाहे वो हम लोग, अ, वेल में, वेल मतलब कुओं के बेसिस पे ले। तो हमारा जो मेन सोर्स होता है नॉर्थ इंडिया का वो होता है कैनालिंग करके, क्योंकि रिवर की अवेलेबिलिटी काफ़ी अच्छे से है। और जहाँ पर रिवर की अवेलेबिलिटी नहीं होती है वहाँ पे हम लोग रिवर की इंटरलिंकिंग करके या पानी को हम लोग स्ट्रेच करके तब इस्तेमाल कर लेते हैं कैनाल के माध्यम से। और इस तरीके से जो वाटर रिच रीजन होता है वहाँ पर एक प्रॉब्लम होती है कि सॉइल वहाँ की अल्कलाइन हो सकती है बिकॉज ऑफ ओवर इरिगेशन, इसलिए वहाँ से वाटर डाइवर्ट कर दिया जाता है। और जहाँ पर वाटर स्केर्सिटी होती है वहाँ पर पानी की अवेलेबिलिटी न होने के कारण से, अ, एग्रीकल्चर फेल होने का डर रहता है, तो जो रिच रीजन होती है वहाँ से स्केर्स रीजन की ओर में वाटर को डाइवर्ट कर दिया जाता है और इस तरीके से दोनों ही रीजन एकदम बेहतरीन हो जाते हैं, मज़े में हो जाते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि एक तो आपने दिखा दिया कि इंटरलिंकिंग की ज़रूरत क्या है, लेकिन यहाँ पर आप फिर बताएंगे कि the only issue that arise is कि water is a state subject and there will always be an agreement is needed. एक एग्रीमेंट की ज़रूरत होगी जिससे कि जो दोनों स्टेट हैं वो वाटर की जो शेयरिंग है उसको भली भांति कर सकें, क्योंकि जो वाटर की शेयरिंग होगी ऑब्वियसली अगर उसमें अगर एक पैरिटी नहीं होगी तो देयर विल बी प्रॉब्लम, क्योंकि हो सकता है कि अगर एक स्टेट वाला जहां से वाटर ओरिजिनेट हो रहा हो उस स्टेट में अगर ज़्यादा वाटर का कंजम्पशन करना शुरू कर दिया, इंडस्ट्रियल एक्टिविटी करना शुरू कर दिया, किसी भी कारण से वाटर की अगर कंजम्पशन ज़्यादा हो गई तो वाटर को आगे डाइवर्ट नहीं किया जा सकेगा, जिसके कारण से जो अगला स्टेट है, जो स्केर्स रीजन है, वहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है। तो इस वजह से वी नीड एन एग्रीमेंट जिसके बेसिस पर वाटर के शेयरिंग की पैरिटी रहे। और यहीं पर मद-, मुद्दा उठा, उठता है, क्योंकि एग्रीकल्चर एक पॉलिटिकल सब्जेक्ट है, बिकॉज, uh, पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ होती रहती है ना, फार्मर को देख लीजिए, तो इस वजह से ये कई बार गवर्नमेंट का मुद्दा बन जाता है, जिसके कारण से इस पर पॉलिटिकल इश्यूज होना शुरू हो जाते हैं। तो हमने स्पेसिफिकली ये सारे टर्म इसलिए यूज़ किए क्योंकि मुझे ये चारों पॉइंट को यूज़ करना था। चारों पॉइंट को हम लोगों ने यूज़ कर दिया कि हाँ ठीक है, there will be a competitive government but we need a cooperative government so that both the region, whether it is a water rich region और water scarce region, both the region get development. ठीक है, तो ये चीज़ हम लिख सकते हैं यहाँ पे। अब आ जाइए मेन मुद्दे पर। ये तो हो गया सारा का सारा केवल और केवल बैकग्राउंड क्रिएशन। अब मेन मुद्दे पे आ जाएंगे कि आखिर में इंटर स्टेट इश्यूज आ क्या कह रहे हैं, इंटर स्टेट इश्यूज। ठीक है, अब इंटर स्टेट इश्यूज में आप सीधे सीधे लिखना शुरू कर सकते हैं कई सारे। एक तो आप लिख सकते हैं पॉलिटिकल, पॉलिटिकल इशू, ठीक है। यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि जो फार्मर्स हैं उनको लेकर के मुद्दा बनाया जाता है एंड ऑल that, जो भी चीज़ें होती हैं। इसमें क्या होता है कि इंटर स्टेट, अम, अ, एक तरीके से इंटर स्टेट प्रॉब्लम्स भी हो जाती हैं, इंटर स्टेट जो है दिक्कतें हो जाती हैं। एक तो ये लिख सकते हैं। दूसरा सोशल, सोशल में भी आप लिख सकते हैं डेवलपमेंट नहीं हो पाता है। तीसरा एग्रीकल्चर को लेकर के आ सकते हैं, तो इकोनॉमी को लेकर के आ सकते हैं। यहाँ पर इकोनॉमिकल प्रॉब्लम हो जाएगी बिकॉज एक तरफ बहुत ज़्यादा प्रॉस्परस हो जाएगा, दूसरे तरफ जो है वो प्रॉस्पेरिटी नहीं आ पाएगी, तो ये सब दिक्कतें आ सकती हैं। चौथा हो सकता है कि दोनों स्टेट आपस में कंपटीशन को लेकर के ही कुछ निगेटिव टाइप ऑफ एलिमेंट्स को लेते आए, निगेटिव एलिमेंट्स, ठीक है, और हो सकता है कि एक दूसरे को नुकसान भी हो जाए इस चक्कर में। तो ये सारे इश्यूज बेसिकली आप लिखेंगे यहाँ पर, जिसके बेसिस पर आपका ये आंसर कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर मेन जो चीज़ थी वो ये थी ऊपर वाला बैकग्राउंड क्रिएशन, क्योंकि बैकग्राउंड क्रिएशन के बाद ये सारी चीज़ें तो आसान है, ये तो आप इजीली लिख सकते हैं। एंड, uh, ये जो है माजिद हुसैन में अगेन काफ़ी बेटर तरीके से लिखा हुआ है। So if you want to refer any content for this question you can directly go to Majid Hussain, वहाँ पर जाकर के आप देख सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन तरीके से लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है, small town India have problem and prospect of their own, elaborate. अब देखिए क्वेश्चन में क्या है, small town have problem, small town के पास अपना प्रॉब्लम होता है, वो तो भाई हर के साथ सबके साथ होता है प्रॉब्लम, लेकिन इसके प्रॉस्पेक्ट भी हैं, तो इसका प्रॉस्पेक्ट भी है। तो बेसिकली आपको जो क्वेश्चन स्ट्रक्चर होना चाहिए वो होना चाहिए कि स्मॉल टाउन की क्या नीड है, स्मॉल टाउन की नीड एंड सिग्निफिकेंस। तो पहले आपको ये दिखानी होगी, फिर आपको दिखाना होगा कि how it can be a solution for the urbanisation thing, यानी कि प्रॉस्पेक्ट दिखा रहा है आपने, यहाँ पर आप प्रॉस्पेक्ट आपने दिखा दिया इस चीज़ का, ठीक है। अब प्रॉस्पेक्ट के साथ साथ दिखाइए कि, अ, केवल और केवल प्रॉस्पेक्ट नहीं है, यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स भी हैं और इस प्रॉब्लम को आप उठा सकते हैं। लेकिन कुल मिलाकर के इस स्मॉल टाउन को हम उठाएँ कहाँ से, सीधी सी बात है अर्बनाइजेशन से स्टार्ट करिए। तो इंट्रोडक्शन में आप स्टार्ट करेंगे अर्बनाइजेशन को लेकर के, अर्बनाइजेशन, ठीक है, एक्सप्लेन करिए, डिफाइन करिए अर्बनाइजेशन को, ठीक है, अर्बनाइजेशन एंड इट्स इफेक्ट, इसको आप एक्सप्लेन करिए। एक छोटा सा आप स्केल बना सकते हैं इस तरीके का, ठीक है, एक स्केल इस तरीके से बना सकते हैं। यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि दिस इज विलेज, ठीक है, विलेज के बाद फिर आप दिखा सकते हैं एक छोटा सा इस तरीके से बना सकते हैं ऐसा, फिर आप बना सकते हैं दिस इज अर्बन, ठीक है, अर्बन सिटी, और इसका एक इन्फ्लुएंस एरिया आप दिखा सकते हैं ऐसा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, ये आपने ये जो रीजन बना दिया इसको आप दिखा सकते हैं rurban fringe, this is rurban fringe, अब यहाँ पर आप बना सकते हैं, ये पॉइंट भूल जाइए, यहाँ पर आप बना सकते हैं सब अर्ब, ठीक है, सब अर्ब आप बना सकते हैं। इसी तरीके से आप यहाँ पर लिख सकते हैं edge city, this is edge city, clear. तो ये बेसिकली, और ये आप दिखा सकते हैं अर्बन स्प्रॉलिंग, ठीक है, urban sprawl, S P R A W L, ठीक है, ये आप दिखा सकते हैं अर्बन स्प्रॉल के बेसिस पर। तो ये फोटो बना देंगे तो इससे क्या होगा कि एक अर्बनाइजेशन की चीज़ दिख जाएगी कि हाँ ठीक है, urbanisation is getting spread and, uh, it is continuously increasing its range, ठीक है। अब यहाँ पर आप दिखा देंगे कि चूंकि हर एक विलेज या फिर जो भी विलेज है जो अर्बन एरिया के या अर्बन सिटी के पेरिफेरी में आ रहा है, वो धीरे धीरे जो होती है वो, अ, अर्बनाइज्ड होते जा रहा है। And it is again important because of the, uh, problem in India जो इकोनॉमिक एक्टिविटी को लेकर के हो रही है कि जितना पिछड़ापन है या महंगाई बढ़ रही है या जो लोग हैं अल्टीमेटली उनको हमें ह्यूमन रिसोर्स बनाना, और ह्यूमन रिसोर्स एग्रीकल्चर में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होगी तो देयर विल बी प्रॉब्लम, और अगर वही अर्बनाइज्ड एक्टिविटी में अगर आएगी तो there will be good things again, ठीक है। तो ये आप एक फ़ोटो बनाने के बाद आप स्टार्ट करेंगे स्मॉल टाउन को लेकर के, स्मॉल टाउन, ठीक है। स्मॉल टाउन का मतलब क्या है, सीधी सीधी बात है, पॉपुलेशन को लेकर के ही आप बताएंगे कि जो पॉपुलेशन है। अब देखिए यहाँ पर दो तरीके की डेफिनेशन आती है, एक होती है जो सेंसस टाउन होते हैं और दूसरे होते हैं जो स्टैट्यूटरी टाउन्स होते हैं। तो यहाँ पर आप सिंपली एक जो सिंपल डेफिनेशन है वही हमारी 5000, uh, population density, 75% of the people जो है, जो एरिया के लोग हैं वो नॉन एग्रीकल्चरल एक्टिविटी कर रहे हों। तो ये जो डेफिनेशन होती है वो सिंपल आप यहाँ पर डेफिनेशन लिख सकते हैं, जो तीन पॉइंट्स होते हैं तीनों पॉइंट लिख करके आप स्मॉल टाउन को डिफाइन कर सकते हैं। अब आप एक फ्लो चार्ट बनाइए, फ्लो चार्ट, और इस फ्लो चार्ट में दिखाइए बेनिफिट्स ऑफ स्मॉल टाउन, ठीक है, बेनिफिट्स ऑफ स्मॉल टाउन, ठीक है। अब इस स्मॉल टाउन के बेनिफिट्स के बाद अब आगे बढ़ेंगे आप और प्रॉस्पेक्ट दिखाना शुरू कर देंगे कि प्रॉस्पेक्ट्स ऑफ स्मॉल टाउन क्या है। और अगेन बहुत सिंपल सी चीज़ है, एक सेकेंड, यस स्मॉल टाउन, ये क्या हो गया, वन सेकेंड, यस। तो स्मॉल टाउन के जो बेसिस हैं, मतलब कि प्रॉस्पेक्ट है, उनको आप दिखाना शुरू कर देंगे कि नंबर वन इकोनॉमिक एक्टिविटी का एक्सपेंशन हो जाएगा, इकोनॉमिक एक्टिविटी, ठीक है, सोशल एक्टिविटी। देखिए ये सारे पॉइंट है जो आप इजीली इन सारे पॉइंट को उठा करके किसी भी आंसर को लिख सकते हैं। So I am just noting down the points जिसके बेसिस पर आप आगे एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो एक इकोनॉमिक पॉइंट आपने बना दिया, सोशल पॉइंट आपने बना दिया। अब सोशल में भी आप चीज़ों को लिख सकते हैं, लाइक हेल्थ स्प्रेड हो जाएगा, एजुकेशन काफ़ी अच्छा स्प्रेडिंग हो जाएगी, ठीक है, जेंडर पैरिटी आना शुरू हो जाएगी, फिर सोशल बैलेंस होना शुरू हो जाएगा, ठीक है, तो ये सब चीज़ें हो जाएंगी। माइग्रेशन को रोका जा सकता है, तो माइग्रेशन पर एक कंट्रोल देखने को मिलेगा।
प्रेशर, जो रिसोर्स प्रेशर है वो रिसोर्स प्रेशर नहीं आने पाएगा। तो यहाँ पर आप माल्थस की थ्योरी वाली चीज़ को भी अगर आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। इंडस्ट्रियल एक्टिविटी होनी शुरू हो जाएगी। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, देखिए number of things are there to discuss. Karl Marx की थ्योरी को आप यहाँ पर एक्सप्लेन कर सकते हैं कि अल्टीमेटली ये जो लेबर फोर्स है वो लोकल ही रह जाएगा और लोकल फॉर वोकल वाला केस हो जाएगा, ठीक है। तो आप प्रॉस्पेक्ट दिखा सकते हैं। अब प्रॉस्पेक्ट को दिखाने के साथ साथ में ही जो क्वेश्चन कह रहा है प्रॉब्लम्स आपको बताना है। तो प्रॉब्लम्स बिल्कुल बहुत सारी प्रॉब्लम्स आने वाली हैं। सबसे पहले there will always be a confusion what to choose, whether agricultural activity या फिर इंडस्ट्रियल एक्टिविटी, क्योंकि ये जो शिफ्ट है वो बहुत बड़ा शिफ्ट है। तो एक ये economic shift is a problem, economic shift, क्योंकि अगेन यहाँ पर क्या है कि आपको इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना पड़ेगा और अगर ये इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट नहीं होती obviously there will be problem. Transport connectivity करनी पड़ेगी, ठीक है, कम्युनिकेशन करना पड़ेगा, ठीक है, बैंकिंग एक्टिविटी प्रोवाइड करनी पड़ेगी। तो ये सारे क्या है, डेवलपमेंट ही है जो डेवलपमेंट के अंदर में आएगा। And it is again a problem क्योंकि इसे डेवलप करने में काफ़ी ज़्यादा इश्यूज आते हैं, काफ़ी टाइम डिलेज आते हैं। इकोनॉमिक शिफ्ट में आप आ सकते हैं, यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि जो यहाँ का लेबर फोर्स होगा उस लेबर फोर्स को always there will always be a tension कि यार जो वेजेस का जो हिसाब किताब है वो भी कुछ आगे पीछे हो सकता है, ये भी एक इशू हो सकता है, ठीक है। बाकी तो ठीक है, बाकी तो overall the problem is urbanisation अपने आप में ही एक प्रॉब्लम है। फिर उसके बाद से जो अर्बन हीट आइलैंड का केस है वो भी अपने आप में एक बड़ा केस है। पोल्यूशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा, व्हीकल्स वगैरह आ जाएंगी। सो देखिए ये सारी प्रॉब्लम तो बड़ी ही कॉमन सी प्रॉब्लम है जो कि आप अर्बनाइजेशन के साथ में लिंक करते हुए लिख सकते हैं। बाकी इधर वाली जो प्रॉब्लम है, these are the main problems of small town, ठीक है। तो ये आप ऐसे एक क्वेश्चन ड्रॉ कर सकते हैं। This kind of framework and structure you can follow in writing this question. Clear हो गया क्या है? ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं। तो देखिए ये सब इंटेंशनली ये सब फिगर या फिर ये सब जो ज्योग्राफिकल टर्म है स्पेसिफिकली जान करके यूज़ किया जा रहा है, क्योंकि ये सीधी सी बात है, optional का क्वेश्चन है and the questions are very general, GS के क्वेश्चन दिख रहे हैं पढ़ने में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है discuss the fresh water crisis, ठीक है, fresh water crisis in India, prepare a blueprint for sustainable management. अब देखिए जब भी सस्टेनेबल मैनेजमेंट आएगा तो एसडीजी गोल हमें लिखना ही लिखना है। It doesn't matter कि आपको सत्रह गोल में कौन सा गोल है वाटर को लेकर के याद है कि नहीं है। देखिए सत्रह गोल जो है वो लाइन बाय लाइन आप याद कर लेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा, वो चाहे optional हो, चाहे gs हो, चाहे एसए हो, चाहे कुछ भी हो, ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देने वाला है। तो आप किसी भी तरीके से सत्रहों गोल को क्रोनोलॉजी वाइज याद कर लीजिए कि कितने नंबर पे कौन सा गोल है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड है कि फ्रेश वाटर क्राइसिस इंडिया में है, तो सबसे पहले आप इंट्रोडक्शन में ही क्या लिखेंगे कि इंडिया में ड्रेनेज या वाटर अवेलेबिलिटी किस तरीके से, यानी कि आपको दिखाना होगा फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया, और इस फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया में जो मेन फोकस होगा अगेन वो ड्रेनेज ही फोकस होगा। इसके अलावा देखिए यहाँ पर आप एक अगर पाई चार्ट यूज़ करना चाहें या फिर एक टेबल ड्रॉ करना चाहें तो कर सकते हैं ड्रिंकिंग वाटर को लेकर के, ठीक है। ड्रिंकिंग वाटर यानी कि फ्रेश वाटर को लेकर के आप यहाँ पर एक टेबल ड्रॉ कर सकते हैं कि भाई कहाँ कहाँ पर फ्रेश वाटर कितना है, जैसे मॉइस्चर में कितना है, सॉइल में कितना है, कीफर्स में कितना है, ठीक है। तो ये आप जान रहे होंगे, ये चीज़ आप आराम से एक टेबल बना करके दिखा सकते हैं कि कहाँ पर कितना वाटर अवेलेबल है, ठीक है। अब आप आ जाएंगे कि वाई देयर इज क्राइसिस, तो क्राइसिस को आपको समझा देना है। क्राइसिस तो जो fresh water, one second, okay, so this is fresh water crisis को आप दिखा देंगे कि क्या-क्या इश्यूज आ रहे हैं, मतलब क्यों क्राइसिस है। तो बेसिकली देयर इज ऑलवेज, अब क्या है, डिमांड ज़्यादा है, पॉपुलेशन कंटिन्यूअसली बढ़ते आ रही है। अगर आप डेटा लिखना चाहें तो डेटा भी लिख सकते हैं कि पहले क्या था कि नियर अबाउट 1200 लीटर पर हेड जो है, वाटर अवेलेबिलिटी होती थी, लेकिन अब वो घट करके एट हंड्रेड लीटर के नियर अबाउट में हो चुकी है, पर हेड हो चुकी है। तो ये सब एक एवरेज डेटा है, तो 800 हो चुकी है। इसके पीछे कारण ये नहीं है कि हमारा फ्रेश वाटर रिसोर्स ख़त्म हो गया है, नो, फ्रेश वाटर रिसोर्स तो वो तो कंटिन्यूअसली वाटर साइकिल है, वो तो उसमें क्या कम ज़्यादा होगा, ये तो वाटर साइकिल है, एक जगह से जाएगा दूसरे जगह से वापस आएगा। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि पॉपुलेशन हमारी कंटिन्यूअसली बढ़ते आ रही है और बढ़ नहीं रही है, एक्सप्लोड हो रही है। तो इस कारण से क्या होगा, जब जनता ज़्यादा रहेगी, सीधी सी बात है, जनता ऐसा तो है नहीं कि बिना पानी पिए रहेगी, पानी मांगेगी ही मांगेगी। और उस पर से आजकल क्या है कि पानी पीने वालों की संख्या भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और पानी पीने की कैपेसिटी भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, गर्मी लग रही है, पानी पी रहे हैं। तो इस कारण से क्या हो रहा है कि वाटर की अवेलेबिलिटी उतनी ही है, लेकिन वाटर पर हेड कम हो गया है। तो ये अपने आप में इशू। इसके अलावा बाकी तो कई सारे इशू हैं कि पोल्यूशन हो जा रहा है, इसकी रिसाइकलिंग नहीं हो पा रही है, आरओ वाटर का यूज़ किया जा रहा है जिसमें बहुत सारा पानी तो ऐसे ही ख़राब हो जाता है। तो इस बहुत सारे इश्यूज़ आप आराम से दिखा सकते हैं। इश्यूज़ के लिए तो परेशान ही नहीं होना है, तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको बनाना है ब्लूप्रिंट, क्या सोल्यूशन हो सकता है, तो आप सोल्यूशन का एक ब्लूप्रिंट दिखा देंगे किस तरीके से कर सकते हैं। सो उसमें क्या है, कुछ चीज़ें बता देता हूँ, जैसे रेन वाटर हार्वेस्टिंग या फिर रेन वाटर की स्टोरेज करना, तो ये तो करना ही करना है, वाटर शेड मैनेजमेंट करना है, और बाकी तो जितना भी है पोल्यूशन में फ्रेश वाटर जा रहा है उसको रोक देना है, प्योर वाटर जो इंडस्ट्रीज़ में, मतलब इंडस्ट्री में जो भी फालतू एफ्लुएंट वगैरह निकल करके आ रहा है, जो बिना ट्रीटमेंट किए हुए डायरेक्टली रिवर में या फिर फ्रेश वाटर में मिला दिया जाता है, उसको रोकने की ज़रूरत है। इसके अलावा वाटर का कहीं मिसयूज़ होता है तो उसे रोकने की ज़रूरत है। आरओ वाटर की जगह पर यूवी वाटर को, यूवी प्लांट को बेसिकली प्रमोट करने की ज़रूरत है। गवर्नमेंट को वाटर की अवेलेबिलिटी कराने की ज़रूरत है। तो ये सब चीज़ें आप जो है आराम से यूज़ कर सकते हैं। So this will be I guess easy question. यहाँ पर जो मेन चीज़ थी वो इसका इंट्रोडक्शन था। Introduction is the most important thing again, क्योंकि यही आपको आगे फ्लो मेंटेन कराएगा। ठीक है, इजी क्वेश्चन। अच्छा, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल तो हमेशा लिखना ही लिखना है, ठीक है। और ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल आप कंक्लूजन में ऐड कर सकते हैं कि this is our responsibility towards earth also, कि we should maintain the ecosystem balance whether in terms of terrestrial ecosystem और एक्वाटिक इकोसिस्टम, ठीक है। And this is again been mentioned under the sustainable development goal, goal number ये, and this will be a sustainable long lasting. इस तरीके से आप लिख करके खत्म कर सकते हैं। इजी क्वेश्चन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Next question is identify the Naxal affected areas in India and discuss their socio economic problem. अब देखिए ये अगेन काफ़ी gs जनरल क्वेश्चन टाइप का है। जनरल क्या इनफैक्ट कह लीजिए कि ये कंटेम्प्रेरी अप्रोच को लेकर के पूछा गया था, क्योंकि उस समय काफ़ी ज़्यादा अटैक्स वगैरह हो रहे थे, बहुत सारे ब्लास्ट वगैरह हो गए थे। तो सिंपली आप क्या है कि इंट्रोडक्शन में आप यूज़ करेंगे, पॉलिटिकल geography का क्वेश्चन है, ध्यान ही होगा आपको, तो पॉलिटिकल geography इसके साथ ही साथ में आप लिंक कर सकते हैं ट्राइब्स को, ठीक है, क्योंकि आप अगर नक्सल अफेक्टेड रीजन को देखेंगे तो बेसिकली ट्राइबल रीजन है, और जो ट्राइब्स हैं बेसिकली वो नक्सलाइट्स भी बन गए हैं, क्योंकि सीधी सी बात है आइडेंटिटी थ्रेट हो रही है, डेवलपमेंट हो नहीं रहा है, तो इस कारण से क्या है कि ये सारे इश्यूज सामने आ रहे हैं। तो इंट्रोडक्शन में आप सिंपली क्या लिखेंगे, एक्सप्लेन कर देंगे नक्सल को, ठीक है, explain Naxal and Naxal affected area, ठीक है, नक्सल अफेक्टेड एरिया। यहाँ पर अगर आपके पास डेटा हो, जैसे क्या है नियर अबाउट सिक्सटी डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे हैं जो नक्सल अफेक्टेड हैं, नियर अबाउट कह रहा हूँ मैं, it is not the exact data and the data has been taken from the government record, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। बाकी एक मैप बना करके आप लेफ्ट विंग कॉरिडोर को दिखा सकते हैं कि किस तरीके से ये आगे स्प्रेड कर रहा है। Keep in mind Naxals are different from Mao, Mao is different. North east में माओइज्म बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, नक्सल जो है वो वेस्ट बंगाल, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, फिर नीचे आंध्र प्रदेश, इनफैक्ट केरला तक स्प्रेड कर गया है। तो ये आपको दोनों में डिफरेंस क्लियरली पता होना चाहिए। तो नक्सल के बारे में आपने बता दिया। Okay, to explain the political effect, यहाँ पर आप पॉलिटिकल इफेक्ट भी दिखा सकते हैं, इसका पॉलिटिकल एंगल एक दिखाना चाहें तो दिखा सकते हैं कि there is always a competition between the government for non between non state actors and state actors. तो एक non state actor And actor versus state actor को लेकर के अगर आप दिखाना चाहें तो दिखा सकते हैं। जैसे नॉन स्टेट एक्टर में आ गया, जैसे जो इंसर्जेंसी या इंसर्जेंट ग्रुप्स होते हैं, इंसर्जेंट ग्रुप्स होते हैं, और जो स्टेट एक्टर्स होते हैं वो होती है जो गवर्नमेंट होती है। तो दोनों के बारे में आप लिख करके दिखाना चाहें तो दिखा सकते हैं, एक सिंपल चीज चीज़ हो जाएगी। अब इसके बाद आप दिखा देंगे अल्टीमेटली इसका क्या प्रॉब्लम आ रहा है। तो प्रॉब्लम के नाम पर आप कह सकते हैं कि देखिए देयर आर सेवरल प्रॉब्लम्स, चाहे वो इकोनॉमिक प्रॉब्लम हो, चाहे वो आप पॉलिटिकल प्रॉब्लम दिखाना चाहें तो पॉलिटिकल प्रॉब्लम भी दिखा सकते हैं। इसके अलावा सोशल सोशल प्रॉब्लम्स भी हमारे पास हैं, ठीक है। ज्योग्राफिकल प्रॉब्लम्स हैं, क्योंकि बहुत सारे ब्लास्ट वगैरह करा दिए जाएंगे तो भाई वहाँ पर अर्थक्वेक तो आएगा आएगा, ठीक है। तो ये सारे प्रॉब्लम आप दिखा सकते हैं। यहाँ पर जो मेन क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है वो है सोशल एंड इकोनॉमिक। बाकी पॉलिटिकल और ज्योग्राफिकल को आप फ्लो चार्ट में बना करके दिखाना चाहें तो दिखा सकते हैं। In fact I would suggest you to write and ultimately आप आ जाएंगे हेडिंग डालते हुए कि सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम, क्योंकि यही मेन क्वेश्चन है, सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम। अब देखिए सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम में कई लोग को दिक्कत ये होती है कि भाई हमको पॉइंट नहीं याद आ रहा है। पॉइंट याद करने की ज़रूरत क्या है? देखिए सोशल में आप क्या क्या लिख सकते हैं। सोशल में आ जाता है जेंडर, ठीक है, जेंडर आ जाएगा। तो जेंडर का मतलब हो गया जो भी वुमेन वुमेन एक्सप्लॉयटेशन है या फिर जो जेंडर डिस्पैरिटी है, ये सब चीज़ें आप लिख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। इसके अलावा मोर्टेलिटी के बारे में आप बता सकते हैं कि चाइल्ड मोर्टेलिटी कितनी है, सेक्स रेशियो क्या है, ये सब चीज़ें यहाँ पर आप दिखा सकते हैं। ऑर्थोडॉक्स नेचर होता है लोगों का, महिलाओं के ऊपर बहुत अत्याचार किए जाते हैं, जो गर्ल चाइल्ड होती है उसके ऊपर भी अत्याचार होते हैं, तरह तरह की चीज़ें होती हैं, दूध में डुबो देते हैं, मतलब कई सारे इश्यूज होते हैं, वो आप लोगों ने पढ़ा होगा gs में भी। तो जेंडर को लेकर के होता है। दूसरा आप हेल्थ को लेकर लिख सकते हैं कि यहाँ पर हेल्थ इश्यूज बहुत सारे हैं, कई सारी मूवीज़ में आपने देखा होगा कि इस तरीके की हेल्थ कंडीशंस को दिखाया गया है। In fact there was a movie I guess Satyagraha नाम था उस मूवी का, एंड um, सत्याग्रह, हाँ सत्याग्रह ही शायद था, जिसमें लाल सलाम डायलॉग है। एंड uh, उस मूवी में काफ़ी अच्छा एक नक्सल अफेक्टेड एरिया के बारे में बताया गया है और जो इश्यूज़ है उसको भी बताया गया है। इसके अलावा देखिए एक और मूवी है Buddha in a traffic jam, Buddha in a traffic jam, यहाँ पर भी जो है देखिए नक्सल इफेक्ट को काफ़ी बेटर तरीके से ही दिखाया गया है। You can search it on YouTube I guess, available है देखने के लिए। हेल्थ इश्यूज़ को आपने दिखा दिया। हेल्थ के अलावा आप एजुकेशन को दिखा सकते हैं, ठीक है, तो एजुकेशन को आपने दिखा दिया। अब बाकी हेल्थ में इंफ्रास्ट्रक्चर से लेकर के एजुकेशन, अवेयरनेस, फिर फर्टिलिटी, इन सब चीज़ों को आप दिखा सकते हैं। क्लियर हो गया। अब देखिए इकोनॉमिक में आ जाएंगे। इकोनॉमिक में अगेन आप दिखा सकते हैं कि क्या इकोनॉमिक एक्टिविटी इनकी होती है। Keep in mind this thing, tribe आप दिखाना ज़रूरी है क्योंकि मेनली ये ट्राइबल एरिया ही है। तो यहाँ पर आप दिखा सकते हैं कुछ भी, जैसे इंडस्ट्रियल एक्टिविटी को दिखा सकते हैं कि इंडस्ट्रियल एक्टिविटी यहाँ पर सेटअप वगैरह नहीं होती है, ट्रांसपोर्ट कनेक्टिविटी नहीं है, कम्युनिकेशन प्रॉब्लम है लोगों के बीच में, ठीक है।
इसके अलावा प्राइमरी एक्टिविटी पे बेस्ड होते हैं ये, प्राइमरी एक्टिविटी, और इनफैक्ट ट्राइबल जितने भी होते हैं वो प्राइमरी एक्टिविटी पर ही बेस्ड होते हैं मेनली। तो इस तरीके से आप जो है इन सिक्स पॉइंट्स को तीन पॉइंट ऊपर तीन पॉइंट नीचे इनको स्ट्रेच करेंगे तो you will have near about ten to twelve points हो जाएंगे आपके पास, और इस क्वेश्चन को काफ़ी अच्छे तरीके से आप हैंडल कर सकते हैं इस तरीके से। क्लियर हो गया क्या है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है critically examine the feasibility of development of comprehensive network of airways in India. तो बेसिकली आपका क्वेश्चन जो है वो ट्रांसपोर्ट geography को लेकर के है, और इसमें जो क्वेश्चन पूछा गया है बेसिकली वो उड़ान स्कीम के बारे में इनडायरेक्टली पूछा गया है कि उड़े देश का आम नागरिक जो ये स्कीम है क्या है और किस तरीके से ये आगे कॉम्प्रिहेंसिव नेटवर्क डेवलप कर रही है। तो आप इंट्रोडक्शन में सिंपली क्या बताएंगे, इंट्रोडक्शन में सिंपली आप ट्रांसपोर्ट एंड इट्स इंपॉर्टेंस के बारे में बताएंगे, ट्रांसपोर्ट एंड इट्स इंपॉर्टेंस, ठीक है। अब आप बताएंगे एक फ्लो चार्ट दिखा करके कि कितने टाइप का हमारे पास ट्रांसपोर्ट है। तो ट्रांसपोर्ट टाइप ये तो सब लोग लगभग लिखेंगे, लेकिन अगर इस ट्रांसपोर्ट साइट के साथ साथ आप शेयर साइज भी दिखा देंगे, शेयर साइज का मतलब कि कौन सी ट्रांसपोर्ट कितने परसेंट कितने लोगों के द्वारा यूज़ की जा रही है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी अच्छा एक एक्सप्लेनेशन हो जाएगा आप लोगों के लिए, ठीक है। तो एक फ्लोचार्ट आप बना सकते हैं, रोडवे, रेलवे, वाटरवे, ठीक है, इस तरीके से। और इनफैक्ट टेबल साइज में दो तरीके से दिखा सकते हैं, एक पॉपुलेशन वाइज, ठीक है, population traffic and freight traffic, माल, ठीक है। तो इस तरीके से आप डेटा वगैरह लिख करके दिखा सकते हैं and this will be a really very good representation. इसके बाद आप आ जाएंगे मेन बॉडी में और यहाँ पर आप दिखाएंगे एयरवेज के बारे में। तो एयरवेज को दिखाने के लिए दो तरीके, एक तो यहाँ पर आप टाइप बता सकते हैं, जैसे एरोड्रोम वगैरह होते हैं ना कई तरीके के हमारे पास, तो एक ये, और दूसरा ट्रैफिक आप दिखा सकते हैं कि कितना ट्रैफिक है। और साथ ही साथ में एक मैप ड्रॉ करिए और मैप में एयरवेज के साथ में कनेक्टिविटी दिखा दीजिए, किस तरीके की कनेक्टिविटी है। क्लियर। अब आप आ जाइए एयरवेज की इंपॉर्टेंस पे। इंपॉर्टेंस को आप बता दीजिए, इंपॉर्टेंस में बताने में क्या ही है, बहुत सारे इंपॉर्टेंस हैं, कम समय लगता है, फटाफट चीज़ें हो जाती हैं, कन्वीनियंट होता है, ठीक है, तो और, अ, लेटेंसी नहीं रहती है। तो इस तरीके से बहुत सारी चीज़ों को आप आराम से लिख करके दिखा सकते हैं। This will be the importance. ज़्यादा यहाँ पर मैं पॉइंट इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन में है ही नहीं, ये आपको सीधे सीधे फ्लो चार्ट मेंटेन करना है, बस that's all. अब आप आ जाएंगे कि इंडिया में एयरवेज की कंडीशन कैसी है, कंडीशन मतलब कितना ज़्यादा डेवलप है। तो आप बताएंगे इंडिया में भी एयरवेज अपने डेवलपमेंट फेज में है, बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं हुआ है।
काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली भी पड़ता है, केवल मिडिल क्लास या फिर हायर सेगमेंट ही केवल यूज़ कर पाते हैं, and, uh, that is the thing. अब यहाँ पर आप ये बताएंगे कि government is now focusing more over the development of the airways and for the development government has launched this new scheme that is the Udan scheme. और इस उड़ान स्कीम के जितने भी ऑब्जेक्टिव, प्रॉस्पेक्ट, जो भी चीज़ें हैं सब के सब आपको लिख देना होगा, and that will be the feasibility for the development of the comprehensive network of the airways. यही आपका पूरा का पूरा आंसर बना देगा। तो उड़ान स्कीम के बारे में ही अल्टीमेटली आपको चीज़ें लिखनी थी। तो that's all for this question, clear. Now next question हमारा आता है effective three tier Panchayati Raj system, ठीक है। It will strengthen bottom to top approach to multi level planning in India. इसमें देखिए तीन टॉपिक का सबमर्जेंस किया गया है। एक है पॉलिटिकल geography, ठीक है, पॉलिटिकल geography, और इस पॉलिटिकल geography में आपको दिखाना है फेडरलिज्म, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। दूसरा जो टॉपिक है इसमें वो है बॉटम टू टॉप अप्रोच, यानी कि रीजनल डेवलपमेंट के बारे में है, तो रीजनल डेवलपमेंट एंड प्लानिंग के बारे में है। और तीसरी जो चीज़ है वो पावर शेयरिंग के बारे में है। पावर शेयरिंग, पावर शेयरिंग का मतलब कि ऊपर के जो सिस्टम्स हैं वो किस तरीके से नीचे, यानी कि top bottom to top approach के बारे में बेसिकली बताना है, बॉटम टू टॉप अप्रोच, ठीक है। यही तीन चीज़ें हैं जो आपको बतानी है। अब यहाँ पर देखिए जब आंसर आप लिखेंगे तो दो पार्ट में डिवाइड करके लिखेंगे। एक लिखेंगे जो, अ, नॉर्मल स्टेट्स हैं, जो स्टेट्स हो गए, और दूसरे हो गए जो शेड्यूल्ड स्टेट्स हैं, ठीक है, scheduled states, mainly north east के स्टेट्स जो आ जाते हैं, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स मेनली। अब देखिए ये हो गया मेन हमारा जो पॉइंट है, इतने पॉइंट को मुझे क्वेश्चन में दिखाना ही दिखाना है, चाहे कुछ भी हो जाए। आ जाइए मेन इंट्रोडक्शन पे। इंट्रोडक्शन में सिंपली आप दिखा देंगे importance of, importance of Panchayati Raj system या इंस्टीट्यूशंस, ठीक है। बाकी यहाँ पर जो कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस वगैरह दिया गया था, लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। बलवंत राय मेहता कमेटी का अगर आप मेंशन करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर नहीं है, because this is geography, ठीक है। पॉलिटी में लिखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, यहाँ पर लिखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है इंपॉर्टेंस ऑफ पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस। और जब इसके बारे में आप लिखेंगे तो आपको यहाँ पर सिंपली एक्सप्लेन करना है फर्स्ट पॉइंट फेडरलिज्म के बारे में कि कैसे फेडरलिज्म को और ज़्यादा हम स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, कैसे स्ट्रेंथन कर सकते हैं। क्लियर हो गया? तो ये आपको मेनली दिखाना होगा अपने इंट्रोडक्टरी पार्ट में। और इसकी इंपॉर्टेंस, मतलब आप लिखना चाहें तो डीपीएसपी वगैरह का नाम लिख सकते हैं कि डीपीएसपी वगैरह में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन फॉर फादर्स ने पहले से ही मेंशन करके रखा था because of the importance of the panchayats.
ठीक है। लेकिन जो यहाँ पर मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है इस क्वेश्चन का और इनफैक्ट इस क्वेश्चन के geography में पूछे जाने का, वो है रीजनल डेवलपमेंट। रीजनल डेवलपमेंट। अब यहाँ पर आप बताएंगे कि जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं, responsibilities of central government, then state government, ठीक है, तो इस तरीके से आप बना सकते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट, एक इस तरीके से आप इन्वर्टेड पिरामिड बना सकते हैं, central government, then responsibility of state government, and फिर ultimately responsibility of local self government. अब जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट की सीधी सी बात है बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है क्योंकि पूरा इंडिया उनके हाथ में रखना है। स्टेट गवर्नमेंट की रिलेटिवली कम हो जाती है क्योंकि भाई सीधी सी बात है एरिया डिवाइड हो जाता है, और लोकल ये जो है केवल लोकल के लिए होती है, और ultimately this will be really a good task for the development of the, uh, region, ठीक है। अब यहाँ पर आपने इस रीजनल डेवलपमेंट को दिखा देना है कि किस तरीके से रिक्वायर्ड है। अब यहाँ पर आप बताएंगे बॉटम टू टॉप अप्रोच के बारे में। बॉटम टू टॉप अप्रोच में आपको यही दिखाना होगा कि देखिए जो हमारा मेनली प्रॉब्लम होता है, प्रॉब्लम एक चीज़ यहाँ पर लिख सकते हैं कि प्रॉब्लम जहाँ से शुरू होती है ख़त्म भी हमें वहीं कर देना चाहिए, जिससे क्या होता है कि हमें ईजी हो जाती है चीज़ें, यहाँ आराम से हम काम को कर सकते हैं। So that is the thing that you can refer here, ठीक है। तो ये बेसिकली आपको स्ट्रक्चर फॉलो करना होगा इस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए। सो यही एक पूरा का पूरा सिस्टम रहेगा। बाकी मल्टी लेवल प्लानिंग के बारे में आप लोगों को क्लासेस मतलब कि वीडियोस में भी बताया जा चुका है। इसके अलावा if you want to refer any book for this you can refer again Majid Hussain, beautifully written. Majid Hussain में काफ़ी अच्छे से इस मल्टी लेवल प्लानिंग के बारे में लिखा गया। अदरवाइज वी हैव गिवन जो भी हम लोगों ने नोट्स या फिर वीडियोस दिए हुए हैं, this is again self sufficient to answer this question, ठीक है। अच्छा, अगेन कई लोग लगातार क्वेश्चन पूछते रह रहे हैं कि क्या ये सफिशियंट है। This is not sufficient, this is more than sufficient, ठीक है। बस क्या है कि आपको ये जो कंटेंट है उसकी अंडरस्टैंडिंग किस लेवल तक आपको है ये आपको पता चलेगी जब आप क्वेश्चन को प्रैक्टिस करेंगे। तो, तो अभी तक जितने भी क्वेश्चन हम लोगों ने डिस्कस किए, 2019 का पेपर डिस्कस किया, 18 का पेपर डिस्कस किया, we are again discussing the paper number, uh, paper 2 of, uh, 2017। So देखिए near about, uh, 6 papers we have discussed, छठवां हम लोग डिस्कस ही कर रहे हैं। तो कहीं पर भी ऐसा कोई टर्म नहीं आया है that we have not discussed in our video lectures. तो दीज आर सफिशिएंट, बट आपको क्या है कि इसे एक तो कॉम्प्रिहेंसिवली देखना है, प्रिपेयर करना है, टॉपिक को बेटर तरीके से समझना है, और आपको देखिए एक लिंक बिठाना है, वो खुद ही कर सकते हैं आप कि कौन से टॉपिक का किस क्वेश्चन में इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं।
और किस तरीके से कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर पिछले छः पेपर से हम लोग देख ही रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं समझने की कि कौन से टॉपिक को कहाँ कहाँ पर हम यूज़ कर सकते हैं। सो, यही आर्ट आपको सीखनी है और वो क्वेश्चन के माध्यम से ही की जा सकती है। अगेन स्टार्ट करने के लिए कई लोग को यही नहीं समझ में आता है कि क्वेश्चन हम उठाएँ कहाँ से। पास्ट ईयर के क्वेश्चन उठाइए। अब देखिए पास्ट ईयर के ही क्वेश्चन जो है वो इधर उधर करके रिपीट ही होते हैं। रिपीट करने का मतलब कि ऐसा नहीं है कि आपको एज इट इज़ मिल जाएगा, लेकिन the philosophy behind the question वो रिपीट होती ही होती है। तो आप क्वेश्चन के प्रैक्टिस को उठाइए, लिखिए। अब हो सकता है आपके दिमाग में आए यार ये क्वेश्चन तो हम लोगों ने कहीं पढ़ रखा है या डिस्कस कर रखा है। सो उसको हटाइए कि आपने पढ़ रखा है या डिस्कस कर रखा है या कहीं वीडियो देख रखी है उसकी, वो चीज़ हटाइए। आप क्वेश्चन को ले रखे हैं, अब आप लिख करके दिखाइए। जब आप लिख करके दिखाएंगे और अपने आप को ही दिखाएंगे, समझ में आ जाएगा कि डिस्कशन का या फिर कहीं पढ़ने का कोई फ़ायदा था या नहीं। बिकॉज देखिए जब आप लिख रहे होते हैं तो इट इज़ इंटायरली न्यू, पूरी तरीके से आपके लिए क्वेश्चन जो है नया आ जाएगा। और इनफैक्ट कई बार तो आपको ऐसा भी लगेगा कि यार पढ़ने पे कुछ अलग लगा था, लिखने पे कुछ अलग लगा, क्वेश्चन में लगा कि यार कुछ नया पूछ दिया है। ठीक है, ऐसा होता है, दिस इज़ वेरी जनरल. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है linguistic diversity is an asset as well as challenge in India. ठीक है, आगे है explain the statement focusing on the distribution of language and major steps taken to address the related issue. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, इंट्रोडक्शन में आपको क्या लिखना है, यहां पर आप यूज करेंगे हमारा प्यारा topic perspective in human geography, perspective in human geography. और यहां पे आप क्या-क्या यूज कर सकते हैं, बहुत चीजें यूज कर सकते हैं, जैसे रीजनल, रीजनल geography यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप लाइन से यूज करना शुरू करिए, हेरोडोटस से लेकर के विडाल के बारे में, एलन सेम्पल के बारे में, हंटिंगटन के बारे में, इनफैक्ट एरियल डिफरेंशिएशन भी लिखना चाहें तो लिख सकते हैं हार्टशोर्न की, क्योंकि सब के सब ये डाइवर्सिटी को ही बता रही है। ठीक है, सो ये सारा का सारा पार्ट आपके इंट्रोडक्शन में चला जाएगा कि किस तरीके से डाइवर्सिटी इंडिया में फैली है। इनफैक्ट एक मैप ड्रॉ करिए और इस मैप में दिखाइए कि कितने तरीके की linguistic, we have six thousand languages near about. ठीक है, और उसमें से अलग-अलग तरीके से, इनफैक्ट हमारी जो क्लासिकली मतलब कि हमारी जो कॉन्स्टिट्यूशन रिकॉग्नाइज्ड है वो 22 लैंग्वेजेस तो रिकॉग्नाइज्ड लैंग्वेजेस हैं। तो अगेन ये अपने आप में क्या है कि काफ़ी डाइवर्स हो जाता है। मतलब एक कंट्री में 22 लैंग्वेज है, कौन सी कंट्री इंडिया के अलावा ऐसी है पूरे वर्ल्ड में जहां पर 22 तरीके की लैंग्वेज को स्टेट रिकॉग्नाइज करता है। So again this is a really very great diversity that India is having. अब यहाँ पर यही आप दिखाएंगे कि चूंकि, अ, क्या है कि स्टेट स्टेट में Dravidian language and all that ये सब चीज़ें तो आप लिख सकते हैं, तो इन चीज़ों को जब आप दिखाएंगे तो आप ये बताएंगे कि, अ, जो डाइवर्सिटी है उसको प्रोटेक्ट करने की भी काफ़ी ज़रूरत होती है, क्योंकि ट्राइबल्स के साथ देख सकते हैं कि कई सारी लैंग्वेज वो कई सारे, अ, लैंग्वेज बोलते हैं, लेकिन वो धीरे-धीरे क्या है कोलैप्स हो रही हैं, ख़त्म होते जा रही हैं, क्योंकि जो नई जनरेशन आ रही है वो या तो इंग्लिश को फॉलो कर ले रही है या फिर जो मेजर स्टेट लैंग्वेज है वो फोकस कर ले रही है। जैसे रिसेंट में अगर देखेंगे तो बोडो लैंड का जो एरिया है उस पर बंगाली लैंग्वेज इम्पोज की जा रही है। या छत्तीसगढ़ में देखेंगे या फिर असुर ट्राइब के बारे में आप दिखा सकते हैं कि किस तरीके से असुर ट्राइब के लोग असुरी जो लैंग्वेज है वो पूरी तरीके से भूल गए हैं। और इसीलिए क्या है रिसेंट में जो असुर ट्राइब के जो बूढ़े बूढ़े लोग हैं वो लोगों ने अपना रेडियो स्टार्ट किया है कि अपनी लैंग्वेज को वो लोग प्रोटेक्ट कर सकें, आने वाली जनरेशन कम से कम जाने कि असुर लैंग्वेज क्या है। ठीक है, तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को भी एड्रेस कर सकते हैं। Again it is a very easy question. तो फ-, स्टेटमेंट तो काफ़ी अच्छे से समझ लिया गया कि हाँ ठीक है, इन सारी चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं। बाकी, अ, डाइवर्सिटी इन इंडिया उस टॉपिक को भी हम लोगों ने देख ही रखा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे क्वेश्चन में ये बोलता है कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द लैंग्वेज को आपको बताना है। तो इंडिया में क्या डिस्ट्रीब्यूशन है बता देंगे हिस्ट्री को लेकर के कि भाई हिस्ट्री में अलग-अलग तरीके से लोग आए थे। पहले वैदिक थी तो वहाँ पर संस्कृत लैंग्वेज डेवलप हो रही थी, फिर आगे बाकी और भी डेवलपमेंट हुआ, पाली, प्राकृत, बहुत सारी लैंग्वेजेस आती गई। तो इन सब चीज़ों को आप एक्सप्लेन कर देंगे कि क्या-क्या चीज़ें हैं। क्लियर हो गया। बाकी क्या है कि रिलेटेड इश्यूज़ के बारे में आप बता देंगे। तो रिलेटेड इशू अगेन हम लोगों ने काफ़ी कुछ डेवलप ही मतलब डिस्कस ही कर लिया है। So again this is a very easy question, you just have to refer to it. ठीक है, आगे अगर देख रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है, how may tourism in hilly areas of India are developed as a important, uh, source of economy. Question है हिली एरिया को लेकर के, और I would say this is super important topic for, uh, uh, this year prelims also, this year mains also. Question में अगेन कौन-कौन से पॉइंट हमें ध्यान में रखने हैं, एक याद रखना है integrated hill area development project, hill area development, ठीक है, ये किस में आ जाएगा, कमांड एरिया डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जो कि 1974 में स्टार्ट की गई थी। ठीक है, क्योंकि हिल एरिया के अपने कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं, उसके अपने कुछ सॉल्यूशंस होते हैं, तो ये काम करना है। ठीक है, दूसरी चीज़ ट्राइबल्स, ट्राइबल्स के बारे में लिखना होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। एंड थर्ड थिंग अगेन कि how it is, uh, related with economy. तो ये बेसिकली तीन चीज़ें हैं और यही लिंकेज हमने अपने को अपने इस क्वेश्चन में बिठाना है। इंट्रोडक्शन में सीधे-सीधे आप लिखेंगे हिल एरिया डेवलपमेंट के बारे में, hill areas and its development के बारे में। सिंपल क्वेश्चन, एक मैप यहाँ पर इंक्लूड कर देंगे, मैप इंडिया का दिखा देंगे वहाँ पर कहाँ कहाँ पर हिल एरियाज हैं, क्या क्या एरियाज हैं, बिकॉज पूरे इंडिया में अगर आप देखेंगे तो हिल एरियाज आपको देखने को मिल जाएंगे। सिर्फ हिमालय एक हिल एरिया नहीं है, सेंट्रल इंडिया में भी बहुत सारे हिल एरियाज हैं, साउथ इंडिया में भी बहुत सारे हिल एरियाज हैं, तो ये ध्यान रखना है, ठीक है। ओके, अब आप आ जाएंगे कि how it is important and how it is linked with the economy of India. कैसे लिंक है, बहुत सारी चीज़ें हैं। देखिए हिल एरिया पे क्या मिलेगा, फॉरेस्ट मिलेगी, फॉरेस्ट से क्या है, टिम्बर इंडस्ट्री है, ठीक है, टिम्बर। इसके अलावा मेडिसिन, ठीक है, मेडिसिन ये भी हो गया, फार्मा इंडस्ट्री वगैरह हो गई, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई। दूसरा ड्रेनेज, तो ड्रेनेज से क्या हो जाएगी, वाटर, वाटर की अवेलेबिलिटी, तो वाटर इंडस्ट्री वगैरह भी हो जाएगी भैया, है ना, एक्वाफिना और बिस्लेरी एंड ऑल that, बहुत सारे अमेजन का पानी, तो इधर का पानी उधर का पानी, लेकिन ग्राउंड वाटर नहीं कोई बोलेगा। सो ये ड्रेनेज के लिए भी आ जाती है चीज़ें। इसके अलावा अच्छा एक चीज़ यहाँ पर बैम्बू प्रोडक्ट्स भी आप लिख सकते हैं, बैम्बू प्रोडक्ट्स, बहुत सारे प्रोडक्ट वगैरह बनाए जाते हैं। इनफैक्ट ये काफ़ी अच्छी चीज़ है और मेघालय में काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिस की जाती है। तो फॉरेस्ट हो गया, ड्रेनेज हो गई, ठीक है। इसके अलावा और क्या आप यूज़ कर सकते हैं, और आप यूज़ कर सकते हैं इम्पॉर्टेंट फॉर इंडस्ट्री को लेकर के, like you can again setup some of the industries, ठीक है, setup of industries which require, which require humid regions, ठीक है, ह्यूमिड, जैसे कि टी इंडस्ट्री, टी इंडस्ट्री ये एक लेकर के आ सकते हैं, अगेन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। सो बेसिकली ये तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे लिंक करने के लिए। और कुछ और अगर आप लिखना चाहें तो ट्राइबल्स के बारे में लिख सकते हैं। जैसे ट्राइबल्स के पास बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं, बहुत सारे अपने ऐसे इंडिजिनस कल्चर्स होते हैं जिनके बेसिस पर आप आगे टूरिज्म को बढ़ा सकते हैं, and that is again the tourism industry, ठीक है, टूरिज्म इंडस्ट्री काफ़ी अच्छी हो जाएगी। सो इस तरीके से चार पॉइंट्स, और चार पॉइंट के अंदर में भी आप सेपरेटली कई सारे पॉइंट और बना सकते हैं और इस एरिया के बारे में लिख सकते हैं। The most important thing here is this thing, integrated hill area development project. इसके बारे में आपको जरूर मेंशन करना है, फ्लो चार्ट बना करके मेंशन करना है। तो यहाँ पर एक flow chart on this topic लिख देना है आपको, तो स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन हो जाएगा, काम हो गया आपका आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, mention the various methods of functional classification of town in India and explain method by Ashok Mitra. Straight forward question है, माजिद हुसैन में या किसी भी बुक को अगर आप फॉलो करते होंगे तो वहां पर आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड इस अशोक मित्रा क्लासिफिकेशन के बारे में पता चल जाएगा। तो इसको एक्सप्लेन करने की कोई जरूरत नहीं, because this is a static question and, uh, यहाँ पर केवल और केवल स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको एक रटा रटाया ज्ञान ही प्रस्तुत कर देना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है फार्मर सुसाइड, बहुत important thing, is one of the major agrarian problem in India. तो मेजर एग्रेरियन प्रॉब्लम ये हमारा कीवर्ड है। ब्रिंग आउट द कॉजेज ये पूछा गया है। सजेस्ट द रिमेडियल मेजर्स यानी कि सोल्यूशन बताना है, तो सजेस्ट को हम लोग सोल्यूशन मान लेते हैं, with special reference to Maharashtra, Andhra and Punjab का रीजन। तो मेनली जो फार्मर रीजन है उधर के बारे में। तो यहाँ पर दो तरी, तीन तरीके का फार्मर रीजन है।
एक है जो ग्रीन रिवोल्यूशन वाले फार्मर्स हैं जहाँ पर इरिगेशन और सब सब कुछ अवेलेबल है फिर भी डिस्ट्रेस में है। दूसरी है जो ड्राईलैंड के एरिया में है जैसे कि आंध्र प्रदेश वगैरह हो गए, यहाँ पर क्या दिक्कत है। और तीसरी है महाराष्ट्र, अगेन ये भी ड्राईलैंड एरिया ही है, लेकिन कंडीशंस थोड़ी सी अलग होती हैं क्योंकि पेनिनसुलर एरियाज हैं ये सब, ठीक है। इंट्रोडक्शन में आप सिंपली लिख देंगे क्या, प्रॉब्लम्स ऑफ एग्रीकल्चर। तो प्रॉब्लम्स ऑफ एग्रीकल्चर को लेकर के आप बताते हुए दिखाएंगे as part of the solution. चूंकि लोन बहुत ज़्यादा हो जाता है तो फार्मर के पास एक सिंपल सोल्यूशन दिखता होता है, वो है फार्मर्स सुसाइड, ठीक है, farmer suicide. And this thing is the, ये बहुत ज़्यादा गेम चेंजर होती है पॉलिटिकल एस्पेक्ट में। इनफैक्ट 2014 में जब गवर्नमेंट आई थी, तो जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है, in fact this is the second term of the government, तो प्रेजेंट गवर्नमेंट जब आई थी तो उन्होंने इस मुद्दे को उठाया था फार्मर सुसाइड को। इससे पहले कुछ खास मुद्दा ये बनता नहीं था। तो फार्मर सुसाइड को जब मुद्दा बना करके उठाया गया था, सो गवर्नमेंट ने यही कहा था कि अच्छे दिन आने वाले हैं, द काइंड ऑफ अच्छे डेज have come, देख सकते हैं आप लोग। इनफैक्ट अच्छे दिन इस कदर पर आ चुके हैं कि फार्मर सुसाइड का जो एनसीआरबी का डेटा आया करता था उसको भी बंद कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि डेटा दिख जाएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगी, अच्छे दिन वापस लौट जाएंगे, तो ये काम किया गया है। तो खैर ये चीज़ है, ठीक है। अब यहाँ पर प्रॉब्लम्स को आप दिखाते हुए अल्टीमेटली आप बताएंगे कि आखिर में what are the causes, तो कॉजेज ऑफ this suicide के बारे में आप बता देंगे। अब इसके पीछे कई कारण हैं, उन कारणों को आप सिंपली तीन पार्ट में लोकेट करिए, ठीक है। एक है आपकी जो you can say कि सीड्स, सीड्स, दूसरी इरिगेशन और तीसरी आप फर्टिलाइज़र के बारे में बता सकते हैं, फर्टिलाइज़र, ठीक है। अब देखिए इन तीन पॉइंट में अगर आपको कंसंट्रेट करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके अलावा दूसरा अगर आप डिवाइड करना चाहें तो अगेन वही पॉलिटिकल, सोशल, इकोनॉमिक, ठीक है, रीजनल, इन सारे इश्यूज को भी लेकर के आ सकते हैं। बट देखिए ये क्या है कि बहुत ज़्यादा प्रचलित हो चुका है और सब लोग इसको यूज़ कर रहे हैं, तो let us start some new trend. तो न्यू ट्रेंड क्या है, मेन कंपोनेंट को आप फोकस करिए और इस मेन कंपोनेंट पर ही आप प्रॉब्लम को बताना शुरू करिए। जैसे सीड, सीड क्या है, बहुत ज़्यादा महंगा है, तो अब क्या है कि फाइनेंशियल क्रंचेज इतने ज़्यादा हैं कि हर साल नया सीड खरीद पाना बड़ा मुश्किल है, इसलिए लोग ट्रेडिशनल तरीका अपना लेते हैं और ट्रेडिशनल तरीके में उतनी यील्ड नहीं आती और यील्ड नहीं आएगी तो there will always be a financial और इकोनॉमिकल क्राइसिस, ठीक है। तो एक तो सीड की हाई प्राइस आप दिखा सकते हैं कि दिस इज हाईली प्राइज्ड, बहुत ज़्यादा महंगा होता है। दूसरा सॉइल, सॉइल में आप दिखा सकते हैं कि हम अगर सीड लेकर के भी आ जाते हैं तो हमें सॉइल की न्यूट्रिशन वगैरह मेंटेन करने की ज़रूरत होती है, और अगर सॉइल में कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो obviously it is going to create a huge crisis, huge economic crisis ही आ जाएगा फार्मर के ऊपर में, तो ये भी एक प्रॉब्लम आ जाएगी आपके ऊपर, ठीक है। बाकी डिजास्टर वगैरह अगर आ जाता है तो again there will be problem कि भाई हम हर चीज़ लगाने के बावजूद भी जो फील्ड है वो क्राइसिस में आ गई है, तो एक चीज़ ये हो गई, ठीक है।
इसके अलावा लोन वगैरह तो हमेशा एक प्रॉब्लम क्रिएट करेगा ही करेगा, वो इनफैक्ट तीनों पॉइंट में आ जाएगा, ठीक है। इरिगेशन में आप आ जाएंगे, कह देंगे कि जो वाटर अवेलेबिलिटी है, वाटर अवेलेबिलिटी अगर नहीं हो पाएगी तो ऑब्वियसली दिक्कत हो जाएगी, या फिर फील्ड वाटर प्रैक्टिस हो जाएगी, या फिर जो भी हमने सीड लगाया है अगर वो बहुत ज़्यादा इरिगेशन डिमांडिंग हो जाएगा और वाटर कंज्यूमिंग हो जाएगा तो again there will be problem, because हर एक एरिया में जैसे महाराष्ट्र आंध्र प्रदेश में वाटर की अवेलेबिलिटी उतनी नहीं हो पाती है, जबकि पंजाब में अवेलेबिलिटी तो ज़रूर है लेकिन अल्कलाइन हो गई है सॉइल, सॉल्ट पैन वगैरह जम गए हैं ऊपर because of the capillary effect वगैरह, वो सब आप लोग जानते होंगे। इसके अलावा जो गवर्नमेंट आज की डेट में इरिगेशन में हेल्प करती भी है, जैसे कैनालिंग वगैरह कर दी जाती है, तो कैनालिंग के कारण से अपनी अलग प्रॉब्लम है, जैसे कैनालिंग वगैरह कर देने से अगेन जो सॉइल है वो डिग्रेड हो जा रही है, क्योंकि अगेन अल्कलाइनिटी काफ़ी ज़्यादा फैल जा रही है। दूसरा जो लैंड है उसकी अवेलेबिलिटी भी अपने आप में एक क्राइसिस इश्यू ही है, इस कारण से भी लोग सुसाइड कर रहे हैं। और अल्टीमेटली अगेन लोन, क्योंकि वह ट्यूबवेल लगाने के लिए कह तो दे रहे हैं मशीन लगा लो, पैसा कहाँ से आएगा, अट्ठारह करोड़ रुपए कहाँ से आएंगे, तो ये सब चीज़ें। फर्टिलाइज़र के लिए आप अगेन आप न्यूट्रिशन को यहाँ पर ले करके बढ़ सकते हैं, जैसे यूरिया वगैरह या पेस्टिसाइड वगैरह हम लोग अप्लाई तो कर देते हैं, फार्मर्स वगैरह अप्लाई तो कर देते हैं, लेकिन अगेन हर एक एरिया में अपना एक इशू हुआ है, जैसे पंजाब में लोकस्ट अटैक, दूसरा महाराष्ट्र में बॉलवॉर्म अटैक, तो इस कारण से अटैक के कारण से भी यहाँ पर इश्यूज हो जाते हैं, क्रॉप वगैरह ख़राब हो जाती है, पूरी फसल ख़राब हो गई तो दिक्कत हो गई, तो भाई क्या करेंगे अब, अंत में, अंत में करेंगे ये सुसाइड, ठीक है। अब इसको रोकने का क्या उपाय है, तो जहाँ जहाँ प्रॉब्लम वहाँ वहाँ सॉल्यूशन, जहाँ से प्रॉब्लम देखिए ओरिजिनेट होता है वहीं पर उसका सॉल्यूशन भी होता है। तो जितने हम लोगों ने यहाँ पर प्रॉब्लम को देखा है उन सब के बारे में आपका एक ही सॉल्यूशन है, तीनों के साथ में आप आ सकते हैं, जैसे सीड, तो सीड के लिए आप बता सकते हैं एक पॉइंट तो हमेशा कॉमन है, research and development in GM crop, GM crop में रिसर्च एंड डेवलपमेंट करने की ज़रूरत है, सीड अवेलेबल कराने की ज़रूरत है, सीड अवेलेबिलिटी, ठीक है। बाकी तो देखिए government support and all that, ये सब चीज़ें तो हमेशा अवेलेबल होती हैं कि लोन दे देना और ये सब चीज़ें, ठीक है। लेकिन I believe, I personally believe कि देखिए क्या होता है कि गांव में करना क्या चाहिए कि इनको इंफ्रास्ट्रक्चर दे देना चाहिए। इंफ्रास्ट्रक्चर देने का मतलब जैसे मैकेनाइज्ड करना है तो हर एक गांव में हर एक बंदे के पास ट्रैक्टर रखना जरूरी नहीं होता है। आप गांव की पंचायत के पास दस ट्रैक्टर अवेलेबल करा दीजिए कि दस ट्रैक्टर है या पंद्रह ट्रैक्टर है, बीस ट्रैक्टर है, जितने भी ट्रैक्टर आपको देना है दे दीजिए। और पंचायत अथॉरिटीज़ को बोल दीजिए, वहाँ के जो लोकल ग्राम प्रधान है उनको बोल दीजिए कि हर एक जो ग्राम है, हर एक जो गांव है और जितने भी फील्ड हैं उन फील्ड को एक काम करिए कि दे दीजिए पैसा और कह दीजिए कि भाई सब इरिगेट, मतलब कि सबको जो है प्लॉ करा दीजिएगा। सो ये काम किया जा सकता है instead of giving loans to the farmer की वो जा करके अपना ट्रैक्टर खरीदे। अब अपना ट्रैक्टर खरीद लिया, दूसरे के खेत में थोड़ी ना भेजेगा, ठीक है, तो डीजल कहाँ से आएगा, तो इस तरीके से दिक्कत हो जाएगी। तो ये काम किया जा सकता है and I guess this will be a sustainable solution in the मतलब observing the status of India, कि इंडिया के पास कहने के लिए होता है ना दिखावा कि पैसा बहुत है, लेकिन पैसा है नहीं, तो कहने और करने में बहुत अंतर होता है। सिमिलरली इरिगेशन के लिए भी आप बताने को बोल सकते हैं माइक्रो इरिगेशन टेक्निक लगा देना चाहिए, ये कर देना चाहिए, वो कर देना चाहिए, वो सब हटाइए, अवेयर करिए लोगों को, पानी की इतनी ज़रूरत नहीं है। ऐसे सीड का, ऐसे क्रॉप बनाइए, ऐसे जो है सीड वगैरह लेकर के आइए जो वाटर कम कंज्यूम करे, ड्रॉट रेसिस्टेंट हो। तो इन सब चीज़ों को अगर लेकर के आएंगे तो पानी की ज़रूरत ही क्या है। इसके अलावा कैनालिंग वगैरह कर ही रहे हैं तो कैनालिंग वगैरह कर सकते हैं। वाटर की अवेलेबिलिटी इतनी ज़्यादा है, इंटरलिंक करिए सारे जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं, जितने भी रिवर वगैरह हैं, तो इन सबको इंटरलिंक करके भी हम चीज़ों को ले आ सकते हैं। बाकी फर्टिलाइज़र, एक काम काफ़ी अच्छा किया गया, गवर्नमेंट ने किसी स्कीम चलाई हुई है, परंपरागत कृषि विकास योजना। तो ट्रेडिशनल तरीके से जो काम किया रहा है, again that is very good. And government ने अब जो फोकस किया है organic food, this is really super good, क्योंकि इसकी देखिए एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा है, बाहर के कंट्री में डिमांड बहुत ज़्यादा है, तो ये काम किया जा सकता है। And this is I guess this will be the best solution for this. ठीक है, बाकी ओवरऑल हम लोगों ने देख ही लिया है क्या इश्यूज़ हैं, क्या दिक्कतें हैं और क्या क्या इसका सोल्यूशन भी पॉसिबल है। सो ये एक ऐसा टॉपिक है जो डायनेमिक है, कंटिन्यूसली चेंज होता रहेगा और आप इसमें कई सारे इनपुट्स भी ऐड कर सकते हैं। In fact you can again quote your own idea, ठीक है, अपने आइडियाज़ भी आप दे सकते हैं। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। आगे बात करते हैं हम, इंटरव्यू लायक क्वेश्चन है। चलिए खैर, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, land reform is a key to modern agriculture in India, यानी कि क्वेश्चन है लैंड रिफॉर्म पर। चलिए, discuss various measures taken in the direction after independence. तो देखिए लैंड रिफॉर्म का स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। आपको क्या है इंट्रोडक्शन में लिख देना होगा कि लैंड के इश्यूज क्या क्या हुए हैं, ठीक है, महलवारी, रैयतवारी एंड जो परमानेंट सेटलमेंट वगैरह हुआ करती थी, वो सब के बारे में आप थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन करके फ्लो चार्ट बनाते हुए लिखेंगे। और फिर अल्टीमेटली जो लैंड रिफॉर्म पर केसेस, लैंड रिफॉर्म पर जो भी डिस्कशंस वगैरह हुए हैं वो सब चीज़ें आप बता देंगे, ठीक है। टीनेंसी रिफॉर्म वगैरह को लेकर के, लैंड के पोटेंशियल को लेकर के, मतलब पर कैपिटा कितना रख सकते हैं इन सब। देखिए इसको लेकर के हम लोगों ने अभी रिसेंट में एक वीडियो डिस्कस किया हुआ था, तो उसमें काफ़ी हम लोगों ने डिटेल में इस सब की चर्चा की है, okay. So this is all for today and again we have discuss the section number one. So अगर कोई इशू होता है, कोई डाउट होता है, तो आप अपने डाउट को ईमेल कर सकते हैं recognition@gmail.com पे। बाकी मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Till then good bye and thank you so much.